मतलब मुझे पता है कि आजाद हंट फाज थी मुझे पता है कि कहानी के बार में लगबग थोड़ा बात पता था लेकिन जिस डीटेल में पता होना जी ए वो बिलकुल नहीं पता था और मुझे लगता है यह बहुत दुक्ली बात है कि हमारी जनरेशन को इसके बारे में बिलकुल पता नहीं है. और मेरा होप है कि इस प्युर के थुरू थू मोगों को पता चले कि क्या-क्या कुर्बानिया हुई और कितना बड़ा पार्ट था एंका इन तीनों किरदारों का और उन तीनों कारेक्टर का और जो पुरी आजाद हुंद फौज है उनका कितना बड़ा पाट था हमारी आजादी में तो मेरे लिए बहुत ही एक्साइटिंग है और मुझे लगता है कि जैसे आपने कहा कि रंग्दे बसंती का जो कैरेक्टर था उसे बिलकुल अलग कैरेक्टर है और उसका अप्रोच बिलकुल अलग होगा सिर्फ दो और सवालों के गुंजाईश है लेकिन उसके पहले फिल्म के डियो पी श्री रिशी पंजाबी हमारे बीच है मैं चाहता हूं वो भी हमें जॉइन करें प्रिश्य पंजाबी जी वेलकम रिशे जी आखरी दो सवाल है कहां से आ रहे हैं दो हैं बीबी बात में मुझे मत करेंगा कि मैंने बिल्कुल ही कुंजाईश नहीं चूड़ी और अगर सवाल नहीं है तो हम लोग काफिटेरिया के तरफ आपके बढ़ सकते हैं और वहां आप लंच करें और धारे कि में में ये अखर दूंगा लिकिन मेरे मेडिया के दोस्त्यों आपके आफ्सेटरीया फुर लाइंच थैंक यू बरी बच्श कुछ के फिए मेंट पाथे खिए फिए मेंट जी कूड़िया गाटिया है जब आपको आपर किया है तो पुर्णी या जब ये पिचर ओफर हुई ऑफिसले बहुत एक्साइटमेंट थी एक तो मैं तिक मांशु सार के साथ बहुत समय से काम करना चाहरा था और मुझे मौका मिला इसके साथ और दूसरी बात ये थी कि ये हमारी हिस्ट्री का बहुत ही इंपॉर्टन चैप्टर है ये जो आयने ट्रायल हुए थे रेड़ फॉर्ट में और जो इसके पहले जो वार हुई थी और बहुत दुख्की बात है कि हमारा हमारी जो जनरेशन है इसके बारे में बहुत कम जानती है और मेरी मेरा होप है कि ये पिचर के थ्रू लोग इसक लेकिन साथ ही बहुत ही एंटेटेनिंग पिचर है कोट्रूम ड्रामा है वार फिर्म है तो आम बरी बरी एक्सा ले रहे हैं और उसको परदे पर लेकर आ रहे हैं और मैं जो चैरेक्टर प्ले कर रहा हूँ एक रियल लाइफ चैरेक्टर तो इसके बारे में जितना कुछ म मैं पढ़ सका मैंने पढ़ा जितना कुछ देख सका देखा चाहे हो आमी के बारे में उस दौर के बारे में हो देश के क्या हाला थे उस समय लोगों का लोगों की मानसिक स्थिती क्या थी उस समय पर तो उसके बारे में जितनी पढ़ाई लिखाई कर सकता हूं मैं कर रहा और हम खुद एक पिचर कर चुके हैं जिसमें बागत सिंग थी अरह मेरा यह मानना है कि पिचर अच्छी होती हैं बुरी होती है यह क्रिटिकल कमर्शिल वो सब मुझे ज्यादा समझ नहीं है अगर मुझे स्क्रिप्ट अच्छी लगती है कि मैं करता हूं और मेरी उमीद रहती है कि ना सिर्फ लोगों को पिचर अच्छी लगे लेकिन बॉक्स आफुसे पे भी चलाएं I think they're both very very important things क्योंकि कुना इंडिस्ट्री थी रिस्पेक्टेड विड़नेडी है आप सभी लोग इसे लोग इसे समान करते हैं मुझे लगता है यार ये अब कॉंट्रिवर्सी को बहुत खी चुके है और बहुत समय से चल रहा है मुझे लगता है कि अब ये सवाल बंद कर देना चाहिए आपको चले एक स्टेटमेंट चाहिए आपको सही लगे गलत लगे इसको मतलब कितने हाफते होगे अब ये स्टेटमेंट खिचती जारी है मुझे नहीं लगता कि एक स्टेटमेंट को इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस देना चाहिए अब यहाँ पर चीज के बारे में बात करना है अने वाले प्रोजेक्स एक मेरा प्रोजेक्ट है वीरम जो एक ट्राइलिंग्वल पिच्छर है जन्दगी और हमने यह बिच्छर हिंदी उंग्लिश और मल्यालम में शूट किया है और मेरे इस बसे चैलेंजिंग पिच्छर थी क्योंकि फिजिकली और इमोशनली मेरे बहुत चैलेंजिंग थी मैंने इस तरह का एक तो पहले मगबेट कर रहे हैं हम Shakespeare और वो भी तीन languages में तो बहुत ही challenging picture थी और डूसरी picture जो है वो गौरी शिंडे के साथ है जिसका नाम अब है Dear जिंदगी और वो रिलीज होगी जल्द Thank you so much Thank you, thank you so much Thank you Thank you Thank you Thank you काफी Actually school में तो मैंने जादा history का शौक रखा नहीं था पर अब मुझे history पढ़नी पढ़ी And we've done हमने काफी research की है जितना available material है हमने उसको पढ़ा है जितनी documentaries इस topic पर बनी है आइने के उपर और इंडियन नेशनल आमी अजाद हिंद फ़ाज और जो मेरा क्यारेक्टर है प्रेम सेगल उनके बारे में जितनी information available है वो हमने अच्छे से पढ़ी उनके documentaries देखी और कुछ चीजे जो हैं हमें क्रीट करनी पढ़ती हैं जो अवेलिब नहीं हैं और कुछ चीजे जो अवेलिब is a you know it's a period film it is set in 1930s 1940s तो आखिर में आप एक्टर बने थे अलग-अलग करेक्टर निभाने के लिए यहाँ आपको अपरचुनिटी मिल रही है कि आप मोहित मारबा को कोने में छोड़ कर आप एक नई दुनिया मो जा रहे हैं तो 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 इस वाई बिकेम एक्टर एक्टर बना तो तो बेरीए अच्छीजे हम को ढूदनी पड़ी काफी कुछ चीजे आपको जो मुझ में और उनमें सिमिलर हैं जो गीती रीजन आपको मुझे कास्ट भी किया गया इस रोल में कि पहली बात तो उनको लगता है कि मैं देखने में उनकी तरह हम काफी मिलते जुलते हैं और वो एक बहुत बड़ी चीज थी फिर एक आपके बात करने का धंग आपके तौर तरीके वो एक बहुत एडुकेटेड फैमिली से एक अपर मिल्ली क्लास फैमिली से आते थे और उनको एक काफी अच्छा चाइल्डूड मिला और उनको सबसे पहले मैंने नोट डाउन कर लिया कि यह मेरा स्टार्टिंग का मुझे बेस मिल गया और उसके बाद फिर आप उसके उपर कैरेक्टर क्रियेट कर रहे हैं इस इस बिन वेरी इंट्रेस्टिंग कर रहा हूं लंच हो और उसके बाद शूटिंग शिरू हो और क्यारेक्टर में वा गए और जाके प्रेम सेगल की क्यारेक्टर को बस बखुभी निभाएं और लोग को पसंद है कितने इसमा डर के तरह हैं कि इस लेवल पर मैंने सूचा हूँ है क्या वो लेवल चुपा हूँ है और उसे ज्यादा अच्छा है रहा है और अच्छी हमारे डिरेक्टर ने हमको काफी कॉफिदेंस दे दिया है तो डर अब बिल्कुल नहीं है आई थिंग हमने काफी इंफ कर लिया है हमको काफी डेटा महरे पास आ गया है तो आई थिंग अब उसको बस यूज करने की बात है अब इस यह विद यह फिलिग वरी ओंफिदेंट विद्ध यह और यह तो यह तो यह फिल आम लखी के मैं अपनी दूसरी पिच्छर उनके साथ कर रहा हूं इतने इतने करीयर के अरली स्टेज पर मुझे इतने बड़े डिरेक्टर के साथ काम करने का मौगा मिला है यह रखी से अच्छी परफॉर्मेंस निकालते हैं वह अच्री सेंसिबल पिच्रे बनाते हैं और उनकी पिच्छे पैसे भी बनाती है तो इस अ गूद कॉमरेशन दू है और य मैंने अपनी लाइफ की जितनी बाकी चीज़े उन सब को हटा दिया है अभी only one focus, straight focus and is this film. So, just excited for Raag Desh Birth of a Nation. अचले तेगे, thank you so much and thank you all for this. Thank you very much. अचाहेंगे इसके बाद आपको बहुत सारी विल में और अच्छे ची में. Thank you so much.